समाजवाद के प्रखर नेता George Fernandes नहीं रहे। उनका मंगलवार 29 जनवरी की सुबह निधन हो गया। George Fernandes का बिहार से गहरा रिश्ता था। वे Janata Dal के संस्थापक सदस्यों में से थे। उनके निधन से पूरे बिहार में शोक है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बिहार में 2 दिन का राजकीय शोक की घोषणा की है। वहीं राजनीतिक गलियारों में हर कोई दुखी है। अब आपको बताते हैं कि जॉर्ज का बिहार से कैसे गहरा रिश्ता था। George Fernandes Muzzafarpur से 4 बार सांसद रहे। 1980 में हुए लोकसभा चुनाव में Muzzafarpur से जीत हासिल की। वे विश्वनाथ प्रताप सिंह की सरकार में रेल मंत्री चुने गए। उस दौरान बिहार के Muzzafarpur के लोग जॉर्ज को खूब पसंद किया करते थे। उनकी मजदूरों की नेता वाली छवि के सभी कायल थे। George Fernandes का बिहार से इसलिए भी नाता जुड़ता रहा क्योंकि वो अक्सर अपनी राजनीति को लेकर बिहार में काफी एक्टिव रहा करते थे। 1998 के लोकसभा चुनाव के लिए जब राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन यानी कि राजग का गठन हुआ तब जॉर्ज उसके संयोजक बनाए गए। इस चुनाव में जीत हासिल कर अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार बनी। देश के बड़े मजदूर नेताओं में शुमार रहे पूर्व रक्षा मंत्री George Fernandes की कांग्रेस से कभी नहीं बनी। पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के शासनकाल से लेकर सोनिया गांधी के वक्त तक भी गांधी परिवार के खास आलोचक माने जाते रहे। बात साल 2011 की है, तब केंद्र में यूपीए 2 की सरकार बनी थी। Janata Dal यूनाइटेड के नेता के तौर पर George Fernandes तब राजनीतिक में काफी सक्रिय थे। मुंबई में जॉर्ज समाजवादी व मजदूर आंदोलन के सशक्त चेहरों में से बनकर उभरे। जॉर्ज के लिए राम मनोहर लोहिया आदर्श बने तो जॉर्ज मुंबई के लाखों गरीबों के लिए हीरो बनकर उभरे। आखिर में आज 29 जनवरी को George Fernandes का निधन हो गया। ऐसे में देश समेत पूरे बिहार में George Fernandes के निधन से शोक की लहर है। पटना से LiveCities desk की रिपोर्ट।